नमस्कार छात्रों, ठीक है आप लोग? उम्मीद करते हैं कि ठीक ही होंगे। जैसा कि आप लोग जान रहे हैं कि आपके उम्मीद के विपरीत इतनी कम मात्रा में जो वैकेंसी आई, जिसके खिलाफ हम लोग का जंग अभी जारी है, ट्विटर कैंपेन के माध्यम से, ऑनलाइन प्रोटेस्ट के माध्यम से काफी बच्चे प्रोटेस्ट किए, उसका असर भी दिख रहा है। इस मुहिम में बहुत सारे बच्चे साथ हैं और आपके साथ साथ सभी शिक्षक भी साथ हैं। लेकिन कुछ शिक्षक ऐसे हैं अभी वर्तमान समय में जो अपना कोर्स बेचने पर लगे हुए हैं, लेकिन अभी वक्त कोर्स बेचने का नहीं है, वक्त है आपके साथ खड़े होने का। और इसमें कुछ शिक्षक ऐसे हैं जो आपके साथ तन मन धन से आपके साथ जुड़े हुए हैं और उन शिक्षकों को भी आपके साथ की जरूरत है, आपके विश्वास की जरूरत है। जो लोग आपके साथ हैं, कम से कम उन लोगों पे आप अपना विश्वास बनाए रखें। जैसा कि बहुत सारे वीडियो में देखा गया कि ये शिक्षक लोग झूठ बोल रहे हैं, ये लोग हम लोग के साथ नहीं हैं, डर गए हैं, वगैरह वगैरह। देखिए, जो लोग साथ हैं वो आपके साथ हैं, दिल से आपके साथ हैं और कोई बात झूठ नहीं है, सभी बात सत्य है। आपको अपने शिक्षकों पे भरोसा करना होगा। हाँ, बहुत सारी बातें ऐसी हैं जिसे कैमरा के सामने नहीं बताया जा सकता। आप इस चीज को समझिए। सरकार की बातें, अंदर की मंत्रालय की बातें बहुत सारी है जो प्रत्यक्ष रूप से आके नहीं बोला जा सकता है। लेकिन इतना मैं जरूर कहूंगा कि जो भी बात है आपके लिए अच्छी खबर है, गुड न्यूज है और ये गुड न्यूज आपको मिल ही जाएगा। बस प्रतीक्षा करें वक्त का और भरोसा रखें। भरोसा नहीं रखिएगा और जब आप ही नहीं भरोसा कीजिएगा तो जो आपके साथ चलने वाला है वो भी निराश होगा। इस लड़ाई में थोड़ा सा परेशानी तो है, लेकिन जो लोग आपके साथ हैं, हम हैं या और भी लोग हैं जो आपके साथ हैं, वो साथ हैं, उन पे आप भरोसा कीजिए। और हो सके तो उन लोगों से जाके कहिए जो सिर्फ और सिर्फ अभी अपना कोर्स बेचने में लगे हुए हैं, उनको बोलिए कि सर लोग के साथ आप भी दीजिए, हम लोग के साथ आप भी दीजिए। आप जो हैं, जो साथ हैं, उसको क्रिटिसाइज करने लगते हैं, ये गलत बात है। बहुत लोगों से अभी बात हुई हमारी फोन पे, कि देखिए सर हम लोग विद्यार्थी के लिए कर रहे हैं, विद्यार्थी जब ऐसा बोलेगा, विश्वास नहीं करेगा तो दुख होता है। और कुछ लोग ऐसे हैं कि सिर्फ और सिर्फ कितनी वैकेंसी आई है, पांच हजार आई है कि दो सौ आई है, उनसे कोई मतलब नहीं। वैकेंसी आई पहले दिन से कोर्स लॉन्च कर दिए, कोर्स बिक रहा है, किताब का प्रचार शुरू है। हम लोग भी कोर्स चलाते हैं भाई, हम लोग का भी कोर्स है, लेकिन ना कभी कोर्स का नाम लिए, ना किसी ऐप का नाम लिए, नहीं लिए, क्योंकि हम आपके दुख और दर्द में साथ हैं। आप इस चीजों को समझिए। और रही झूठ सच की बात कि कौन झूठ बोल रहा है कौन सच बोल रहा है, तो जितनी बातें कही गई है शिक्षकों के द्वारा, देखिए हम सब कुछ बता रहे हैं ऊपर ऊपर से, आप थोड़ा समझिए चीजों को। सब कुछ कैमरा के सामने नहीं बोला जा सकता है, वो सत्य है और आपके लिए अच्छी खबर है। और बाकी जो यूट्यूबर हैं कुछ वीडियो बना दे रहे हैं कि नहीं ये बात गलत है, कोई एक तो वीडियो देखे जिसमें फोटो लगा दिया गया हम लोग का, उसमें बोला गया कि इन लोग का चेहरा देखिए, चेहरा देख के लग रहा है कि कोई अच्छी खबर है, इन्हें डराया धमकाया गया है। <laughs> अरे भाई, तो क्या हम लोग हंसे? हंसेंगे हम लोग तभी जब हमारी बात सुनी जाएगी, हंसेंगे हम तभी जब आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा, हंसेंगे हम तभी जब आपका रिजल्ट होगा, हंसेंगे हम तभी जब आप मिठाई लेके आइएगा। तो उन सब चीजों को ध्यान नहीं देना है और अपना तैयारी आप लोग को जारी रखना है। और ये जो ट्विटर कैंपेन का मुहिम है इसे भी जारी रखना है। और ज्यादा मैं नहीं कहूंगा, आप समझदार हैं, पढ़े लिखे हैं, ग्रेजुएट हैं, बातों को समझ रहे हैं, ठीक है। जय हिंद, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में।